जय भीम दोस्तों, मैं rajat mourya आप सभी का स्वागत करता हूं bahujan sahitya के इस विशेष कार्यक्रम किताब पर चर्चा में, जहां हम चर्चा करते हैं बहुजन लेखकों द्वारा लिखी गई किताबें और बहुजन मुद्दों पर केंद्रित किताबों पर। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बाबा साहब द्वारा लिखी गई किताब रिडल्स इन hinduism, हिंदू धर्म की पहेली नंबर पंद्रह की, जिसमें कि बाबा साहब एक प्रश्न उठा रहे हैं। उनका प्रश्न ये है कि जो रक्त पीने वाली जो देवियां हैं उनकी शादी एक अहिंसक देवता से क्यों की गई? और ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसके ऊपर बाबा साहब इस पहेली में कई सारे रेफरेंसेस देते हैं। इस पहेली को दो से तीन वीडियो में बनाऊंगा, तो आप प्लीज़ इसको सीरियल वाइज फॉलो कीजिएगा। अगर एक भी मिस करोगे तो आपको डिटेल समझ में नहीं आएगी, आपकी जानकारी अधूरी रहेगी और वो अधूरी जानकारी जो होती है बड़ी खतरनाक होती है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी किताब के ऊपर यानी कि रिडल्स इन hinduism के ऊपर ऑलरेडी पच्चीस छब्बीस वीडियो मैं बना चुका हूं। आगे और भी कई सारे वीडियो इसी किताब के ऊपर आने वाले हैं। पूरी एक सीरीज बना रखी है अलग से, आप लोग उस सीरीज को प्रॉपर फॉलो करें जिससे कि आपको बहुत सारी डिटेल समझ में आएगी। जो ब्राह्मण धर्म है उसको कैसे काउंटर करना है, कहाँ पर काउंटर करना है, कहाँ से किस चीज़ का रेफरेंस लिया गया है, वो सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी। इससे आपके तर्क मजबूत होंगे और जब भी आप किसी भी ऐसे व्यक्ति जो कि ब्राह्मणवादी धर्म को मानता है, जिसमें कि बहुजन तबके के भी बहुत सारे लोग हैं, आप उनको समझा सकते हो सारी चीजें डिटेल में। अगर आप bahujan sahitya की आर्थिक मदद करना चाहते हैं तो यहाँ स्क्रीन पर मेरे अकाउंट डिटेल शो हो रहे होंगे, उसके माध्यम से आप जितनी चाहे उतनी समर्थन राशि हमें भेज सकते हैं। आपके द्वारा जो मुझे समर्थन राशि, जो सहयोग राशि दी जाती है वो मेरे सर्वाइवल के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। और जो मैं इस जो bahujan sahitya का जो एक डिजिटल यूनिवर्स है उसको जो एक्सपांड करना चाहता हूँ, उसको और बड़ा करना चाहता हूँ, वेबसाइट लॉन्च करना चाहता हूँ और एप्लीकेशन लॉन्च करना चाहता हूँ, और उस वेबसाइट पर और एप्लीकेशन पे क्या रहेगा वो मैं समय के साथ आपको बता दूंगा। तो जितना ज़्यादा आप मुझे समर्थन देंगे उतना ही जल्दी मैं इस काम को कर पाऊंगा। किताब का नाम है हिंदू धर्म की पहेलियाँ, riddles in Hinduism, page number एक सौ अठारह, पहेली क्रमांक पंद्रह और पहेली का नाम है अहिंसक देवता के साथ रक्त पिपासु देवी का संबंध क्यों? रक्त पिपासु यानी कि रक्त पीने वाली देवी का संबंध क्यों? डॉक्टर ambedkar लिखते हैं, जब ब्राह्मणों ने मांस खाना और मदिरा पीना शुरू कर दिया तो उन्हें पुराणों में पशु बलि की वकालत करने में कोई हिचक नहीं हुई। एक पुराण का विशेष उल्लेख करना जरूरी है, वह है काली पुराण। यह पुराण स्पष्ट रूप से देवी काली की पूजा को प्रचारित करने के लिए लिखा गया था। इस पुराण के एक अध्याय का नाम ही रुधिर अध्याय है। मैं रुधिर अध्याय का सारांश देता हूं। इस अध्याय में शिव ने तीन पुत्रों को बैताल, भैरवर और भैरव को निम्न प्रकार से संबोधित किया है। यानी कि शिव के तीन पुत्र थे और मतलब गणेश और जो कार्तिक है उसके अलावा। मेरे पुत्रों, देवताओं का अनुग्रह प्राप्त करने के लिए संपादित होने वाले संस्कार और नियमों के विषय में मैं तुम्हें बताता हूं। वैष्णवी तंत्र में जो प्रावधान किया गया है उनका सभी अवसरों पर सभी देवताओं को बलि चढ़ाकर पालन किया जाए। यानी कि बलि चढ़ाने के लिए यहाँ पर शिव अपने तीन पुत्रों को कह रहे हैं।
पक्षी, कच्छप, घड़ियाल, मीन, वन्य जंतुओं की नौ प्रजातियां, भैंसों, वृषभ, बकरा, नेवला, जंगली सुअर, दरियाई घोड़ा, मृग, बारहसिंगा, सिंह, बाघ, मनुष्य और बलिदाता का स्वयं का रक्त चंडिका देवी और भैरवों की पूजा में उपयुक्त पदार्थ है। मतलब यहाँ पर सिर्फ जानवरों की बलि नहीं, मनुष्य का रक्त भी उपयुक्त है, ये कहा जा रहा है। यानी कि अब यहाँ पर मनुष्य की बलि देने की बात नहीं की जा रही, लेकिन मनुष्य अपना रक्त चढ़ा सकता है, खून। बलि चढ़ाने से ही राजाओं को सुख, स्वर्ग और शत्रु पर विजय प्राप्त होती है। अब ये आप इस चीज को समझ सकते हैं कि ये सारी चीजें क्यों लिखी गई होंगी, जिससे कि जो ब्राह्मणवादी लोग हैं उनका धंधा चल सके, ऐसा मेरा अनुमान है। मछली और कच्छप के चढ़ाने से देवी एक महीने की अवधि के लिए खुश रहती है और मगरमच्छ से तीन महीने तक। वन्य जंतुओं की नौ प्रजातियों के रक्त से देवी नौ महीने प्रसन्न रहती है और इस अवधि में वह भक्त का कल्याण करती है। जंगली बैल बड़ी छिपकली के रक्त से एक वर्ष और मृग तथा जंगली सुअर से बारह वर्ष तक संतुष्ट रहती है। सरब के रक्त से पच्चीस वर्ष तक संतुष्ट रखता है। भैंस और दरियाई घोड़े का रक्त एक सौ वर्ष और बाघ का भी इतने ही वर्ष संतुष्ट रखता है। सिंह और बारहसिंघा और मानव जाति का रक्त एक हजार वर्ष तक प्रसन्न रखता है। इनके मांस से भी उतनी ही अवधि तक देवी की संतुष्टि होती है जितने समय तक इनके रक्त से। यानी कि यहाँ पर मानव जाति का मांस भी चढ़ाया जा सकता है। यहाँ पर यह कहा जा रहा है इनके मांस से भी उतनी ही अवधि तक देवी संतुष्ट होती है जितने की इनके रक्त से। अब दरियाई घोड़े और मृग के मांस तथा रोहू मछली के चढ़ाने का फल सुनो। ये पूरा संवाद किसके साथ हो रहा है समझिएगा। ये शिव अपने तीन पुत्रों को, कौन कौन से पुत्र, बेताल, भैरवर और भैरव को संबोधित कर रहे हैं। ये चीज आप समझ सकते हैं कि केवल बलि चढ़ाने से ही इतने हजार वर्षों तक की संतुष्टि और सुख संपदा मिल सकती है। ये मैं नहीं कह रहा, ये शिव अपने तीन पुत्रों को संबोधित करते हुए कह रहे हैं। मृग और दरियाई घोड़े के मांस से देवी पांच सौ वर्ष तक रोहू मछली तथा बारह सिंगे से मेरे प्रिय काली तीन सौ वर्ष तक संतुष्ट रहती है। आठों पहर में दो बार पानी पीने वाली रेवड़ की प्रमुख कृशकाय बच्चों वाली इकरंगी बकरी वर्धिनाश कहलाती है। वह सर्वोत्तम हव्य देवताओं को चढ़ाने योग्य पदार्थ और कव्य मृतात्माओं को चढ़ाने योग्य पदार्थ है। नीली गिरवा, लाल शीश, श्याम टांगों और श्वेत पंखों वाला पक्षी भी बरिद्रनाश कहलाता है। यह पक्षीराज है और मेरे तथा विष्णु का प्रिय है। अभी तक यहाँ पर मानव बलि का जिक्र नहीं था, केवल मानव का मांस और उसका रक्त चढ़ाने की बात थी। यानी कि मांस में तो कोई अपनी एक उंगली भी काट के चढ़ा सकता है ना।
लेकिन अब यहां पर मानव बलि का जिक्र आ जाता है कि निम्नलिखित विधि से दी गई मानव बलि से निम्नलिखित विधि से दी गई मानव बलि से देवी एक हजार वर्ष तक प्रसन्न रहती है और तीन मनुष्यों की बलि से एक लाख वर्ष तक। पहली चीज तो ये एक लाख वर्ष तक जिंदा कौन रहता था ये बताओ मुझे, मुझे भी जिंदा रहना है। मेरे रूपधारी कामाख्या, चंडिका और भैरव मनुष्य के मांस से एक हजार वर्ष के लिए संतुष्ट हो जाते हैं। रक्त का अधर्य पवित्र मंत्रों से अमृत बन जाता है, मतलब खून ही अमृत बन गया वही मंत्रों से। कामाख्या को शीश अर्पित किया जाए तो वह अति प्रसन्न होती है। जब ज्ञानी देवी को चढ़ावा चढ़ाए तो रक्त और शीश अर्पित करें और जब अग्नि को आहुति दें तो मांस डालें। ये चीज समझिएगा, याद रखिएगा कि ये जो मैंने पैरा पढ़ के बताया है ये मानव बलि के संदर्भ में कहा जा रहा है कि मानव बलि किस तरीके से दी जानी चाहिए। इसमें क्लियर लिखा है कि देवी को आप शीश यानी कि सर चढ़ाएं और जब आप अग्नि में आहुति दे रहे हैं तो वहां पर मांस डालें, यानी कि आप शरीर का कोई भी हिस्से का आप मांस डाल सकते हैं वहां पर। भक्त इस बात से सचेत रहें कि अशुद्ध मांस अर्पित ना किया जाए, क्योंकि वे स्वयं शीश और रक्त को अमृत मानते हैं। बेल पर लगने वाला फल, गन्ना, नशीली मदिरा, सड़ाई हुई मदिरा भी अन्य आहुतियों के समान माने जाते हैं और देवी को उतने काल तक प्रसन्न रखते हैं जितने तक बकरी की बलि रखती है। बलि के लिए चंद्रहास सर्वोत्तम हथियार है, छुरे का दूसरा स्थान है, जबकि कुदाली एक निकृष्ट साधन है। मतलब चंद्रहास यानी कि गांव में आपने देखा हो हसिया जो रहता है, उसी तरह का एक बड़ा हथियार होता है चंद्रहास, उससे बलि देना बहुत उत्तम है, वो हथियार बलि के लिए बहुत उत्तम है, ऐसा लिखा गया है। छुरा चाकू जो है वो दूसरा है और जो कुदाली है वो बहुत ही निकृष्ट है। ये मैं ये सारी चीजें मैं नहीं कह रहा हूं, ये सारी चीजें डॉक्टर ambedkar बाबा साहब ने अपनी किताब में लिखी है। और बाबा साहब ने कहां से रेफरेंस लिया है? बाबा साहब ने रेफरेंस लिया है काली पुराण से। काली पुराण के कौन से अध्याय से? रुधिर अध्याय से। शिव अपने तीन पुत्रों को संबोधित कर रहे हैं। तो इस चीज को समझ लीजिएगा, यहाँ पे कोई भी हवा में बात नहीं कर रहा, जो ब्राह्मणवादी जो लिटरेचर है उसी के रेफरेंसेस से बात की जा रही है। इन शास्त्रों के सिवाय बलि के लिए बर्छी अथवा बाण का प्रयोग न किया जाए, क्योंकि उस बलि को देवी स्वीकार नहीं करती और बलिदाता मर जाता है। मतलब अगर आपने बर्छी और बाण का इस्तेमाल कर लिया, बर्छी मुझे समझ में नहीं आ रहा कि किसको कहा जाता है, लेकिन बाण तो जो तीर कमान वाला जो बाण रहता है वो रहता है, तो अगर आपने उससे किसी की बलि दी है तो देवी उसको स्वीकार नहीं करेगी और जो बलि करता है, जो बलि दे रहा है, वो मर जाएगा। और जो अपने हाथों बलि के पशु अथवा पक्षी का शीश मरोड़ देते हैं वह भी उतना ही पापी है जितना ब्रह्म हत्यारा, उसे भारी दुख झेलने पड़ते हैं। ज्ञानी को इस उद्देश्य से बनी कुल्हाड़ी को मंत्रों से पवित्र करके प्रयोग में लाना चाहिए, जैसा कि दुर्गा और कामाख्या के विषय में विशेष रूप से उल्लेख है। काली का नाम दो बार लिया जाए, फिर कहा जाए देवी ब्रजेश्वरी लोहा दंडे नमः। ये मंत्र है कुल्हाड़ी को शुद्ध करने के लिए, पवित्र करने के लिए। ये शब्द इस प्रकार उच्चारे जा सकते हैं: जय काली, काली जय, दामिनी देवी लोखड़क धारी। फिर वह कुल्हाड़ी अपने हाथ में ले और निमांकित काल रात्र मंत्र से फिर अग्नि चेतन करे, यानी कि अग्नि जलाए। बलिदाता कहे, हरंग हिरंग काली काली भयंकर दांतों वाली देवी, खा काट अनिष्ट हर, कुल्हाड़ी से काट, झुक झपट रक्त पी, संफेग रक्षा कर रक्षा कर, काली को नमस्कार। यह काली वंदना काल रात्र मंत्र है। इस काल रात्र मंत्र से जब कुल्हाड़ी का वार किया जाता है तब काल रात्रि अंधकार की देवी स्वयं उस कुल्हाड़ी से बलिदाता के शत्रु का संहार करती है। मतलब अपने शत्रु का विनाश करने के लिए बलि दी जाती है, ऐसा इस पर पहले भी जिक्र किया गया है ना। बलिदाता को पूर्व निर्देश अनुसार बलि देनी चाहिए और बलि पशु से निम्न प्रकार कहे, खुद उस स्वयंभू परमात्मा ने प्राणी इसलिए बनाए थे ताकि इनकी यज्ञों में बलि दी जा सके, इसलिए मैं तेरा जीवन लेकर बिना पाप लिए तेरी बलि दे रहा हूं। अच्छा, एक ना वो एक आ, क्या बोलते हैं, एक ना मूवमेंट चल रहा है वीगन, गो वीगन वाला मूवमेंट। उसमें किसी भी तरह का आ, आप ना एनिमल प्रोडक्ट आप यूज़ नहीं करोगे, उसमें इवन आप दूध भी इस्तेमाल नहीं कर सकते। मतलब बहुत वो डार्क मतलब है, मेरे मेरे हिसाब से तो काफ़ी डार्क मूवमेंट है वो। उस हालांकि उसके बहुत सारे इम्पैक्ट होंगे हम बहुजन तबके के ऊपर, उस पर हम कभी विस्तार से चर्चा करेंगे। लेकिन मैं उस मूवमेंट का क्यों याद दिला रहा हूँ, उस मूवमेंट के अंदर ज़्यादातर जो हैं वो अपर कास्ट के लोग हैं और वो इस मूवमेंट को लीड कर रहे हैं। उन्होंने शायद ये जो काली पुराण है वो पढ़ी नहीं है शायद, अगर वो पढ़ लेते तो शायद इस मूवमेंट को चालू ही नहीं करते। बलिदाता उस देवता का नाम ले जिसके लिए बलि दी जा रही है, वह प्रयोजन बताए जिसके लिए बलि दी जा रही है और ऊपर बताए मंत्र के साथ बलि चढ़ा दे। उसका मुख उत्तर को हो अथवा बलिदाता अपना मुख उत्तर में रखे और बलि पात्र को पूर्व दिशा में रखे। बलि चढ़ाने के बाद ऊपर बताए अनुसार रक्त में नमक जरूर मिलाया जाए।
जिस पात्र में रक्त अर्पित किया जाए वह भक्त की परिस्थिति के अनुकूल हो सकता है। सोने का, चांदी का, तांबे का, पीतल का दोना अथवा मृदा पात्र, मिट्टी का बर्तन, जर्मन सिल्वर सी सफेद धातु का अथवा बलि में प्रयुक्त होने वाले किसी काष्ठ का पदार्थ भी मान्य है। वह लोह पात्र अथवा पशुओं की खाल या वृक्ष छाल, कांसे या रांगे या शीशे के बर्तन में रक्त भेंट न किया जाए। सुर्व और सुच नामक पवित्र बर्तनों अथवा भूमि पर भेंट न चढ़ाई जाए। घट, घड़े का प्रयोग भी न किया जाए। रक्त धरती पर न उड़ेला जाए। वह पात्र उपयोग में न लाया जाए जिसका प्रयोग अन्य अवसरों पर देवताओं को भोग लगाने के लिए किया जाता है। जो व्यक्ति संपदा चाहता है वह इन पात्रों का उपयोग न करे। मानव रक्त केवल धातु अथवा मिट्टी के बर्तन में चढ़ाया जाए। पत्तों में बने द्रोण, दोने अथवा वैसे ही पात्रों में ना चढ़ाएं। यहाँ पर प्रॉपर डिटेल में बात की गई क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, कब होना चाहिए, किस तरह के बर्तन होंगे, किस तरह का मांस चढ़ेगा, कितना खून चढ़ेगा, ये सब सारी डिटेल में आपको मिल जाएगी। तो अगर आपको संपदा चाहिए तो फिर जाओ। It's joke, okay, don't take it serious. अश्वमेघ यज्ञ को छोड़कर अश्व बलि देना अनुचित है। अब ये अश्वमेघ का जिक्र कहाँ मिलता है आपको याद रखिएगा, ये रामायण में जिक्र मिलता है इसका, अश्वमेघ यज्ञ। गजमेध के अतिरिक्त हाथी की बलि भी अनुचित है। राजा यह देखे कि इन अवसरों को छोड़कर यह बलि ना दी जाए, यानी राजा को यह संबोधित किया जा रहा है कि बेटा तुम्हारी पूरी जिम्मेदारी है, ये बलि नहीं दी जानी चाहिए। किसी भी दशा में ये देवियों को न चढ़ाए जाएं। अवसर पड़ने पर अश्व के स्थान पर जंगली सांड को बलि नहीं चढ़ाया जा सकता। मतलब अगर अश्वमेघ यज्ञ है तो फिर वहां अगर किसी मतलब कि किसी भी जगह अगर अश्व यानी कि घोड़े की बलि दी जा रही है तो किसी भी कंडीशन में उसकी जगह जंगली सांड का को बलि नहीं चढ़ाई जा सकती। ब्राह्मण देवी को कभी सिंह अथवा बाघ या अपने रक्त की बलि न दें, ना ही नशीली शराब चढ़ाएं। यदि कोई ब्राह्मण सिंह, बाघ अथवा मानव की बलि चढ़ाता है तो वह नरक में जाएगा और जितने समय धरती पर रहेगा दुख दारिद्र्य भोगेगा। अब ये समझ में नहीं आया मुझे, ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा लग रहा है कि ब्राह्मण, अच्छा ये सिर्फ ब्राह्मण के लिए बात की जा रही है तो ब्राह्मण मानव बलि नहीं चढ़ा सकता। यदि कोई ब्राह्मण अपना रक्त अर्पित करता है तो वह ब्रह्म हत्या के समान है। मतलब ब्राह्मण का रक्त नहीं चढ़ाया जा सकता, क्लियर कट चीज है, ब्राह्मण का रक्त नहीं चढ़ाया जाएगा। ब्राह्मण खुद भी नहीं चढ़ा सकता, किसी और की तो हिम्मत ही नहीं है। और यदि वह मादक मदिरा चढ़ाता है तो वह ब्राह्मण नहीं रहता। अगर आपको याद हो तो एक जगह रेफरेंस आया था जहां पर शिव अपनी पत्नी पार्वती को कह रहे हैं कि अगर किसी को ब्रह्म ज्ञान प्राप्त करना है या ब्रह्म से एकाकार करना है तो उसे मदिरा का सेवन करना ही होगा। हर ब्राह्मण को ये जरूरी है। ये इसका रेफरेंस अगर आप मेरे पुराने वीडियोस में देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं मिल जाएगा। ये शायद मेरे ख्याल से बारहवीं या तेरहवीं पहेली का है, तो एक बार देख लीजिएगा वीडियो, वहां आपको रेफरेंस मिल जाएगा। और यहाँ पर कहा जा रहा है कि अगर कोई मदिरा चढ़ाता है तो वह ब्राह्मण नहीं रहता। कोई क्षत्रिय मृग न चढ़ाए, यदि वह चढ़ाता है तो ब्रह्म हत्या का भागी होता है। जहां कहीं सिंह, बाघ और मानव बलि की आवश्यकता हो तो तीन कार्य किए जाएं। सिंह, बाघ और मानव की मक्की का जौ के गीले आटे की आकृतियां बना ली जाएं। उनकी बलि इसी प्रकार चढ़ाई जाए जैसे जीवित प्राणियों की बलि चढ़ाई जाती है। कुल्हाड़ी मंत्रोच्चारण के साथ चलाई जाए। यदि कई पशुओं की बलि देनी हो तो केवल दो अथवा तीन को ही देवी के समक्ष लाना पर्याप्त है। उनमें सभी की उपस्थिति मानी जाएगी। हे भैरव, मैंने तुम्हें उत्सव की सामान्य बातें बता दी हैं और यह भी बता दिया है कि बलि कैसे हो और किन अवसरों पर कौन से मंत्र पढ़े जाएं। जब देवी भैरवी या भैरव को भैंस की भेंट चढ़ाई जाए तो बलि पशु के समक्ष निमांकित मंत्र पढ़े जाएं। हे भैंस, जिस रीति से तू घोड़ों का नाश करती है, जिस रीति से तू चंडिका तक जाती है, उसी प्रकार तू मेरे शत्रु का विनाश कर और मुझे समृद्ध बना। हे मृत्यु के योद्धा शव श्रेष्ठ और अश्विनी स्वरूप, मुझे चिरायु कर और विख्यात कर। हे भैंस, तुझे नमन। ये भैंस की बलि देने वक्त ये मंत्र बताने हैं। अब मानव रक्त की भेंट चढ़ाने संबंधी विवरण सुनो। ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं इसको यहीं पर विराम करूंगा, यहीं पर रोकूंगा। अगले वीडियो में हम समझेंगे मानव रक्त की भेंट कैसे चढ़ाई जाएगी और मानव बलि कैसे दी जानी चाहिए, इसके बारे में जो विवरण हमें मिलता है उसके बारे में चर्चा करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आप लोगों को सीखने को, समझने को कुछ नए तथ्य आपको मिले होंगे, कुछ नए तर्क आपको मिले होंगे। अगर ऐसा है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके आप लोग मुझे बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए और जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर कीजिए। इस किताब को खरीदने का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप खरीद नहीं सकते हैं तो फ्री में भी इनको डाउनलोड कर सकते हैं। गूगल पर जाइए, थोड़ा सा आपको मेहनत करना पड़ेगा और आपको मिल जाएगी। मैं rajat mourya मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में फिर किसी किताब के साथ। तब तक अपना और अपनों का ध्यान रखें, पढ़ने की आदत को विकसित करें, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। जय भीम, जय भारत, जय संविधान, जय जोहार।